नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कुमार हमारे YouTube channel unique digital image में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा mitti k bartan के बारे में, जो ऐसी कला आपने पहले कभी नहीं देखो, देखी होगी। अगर आपको mitti k bartan की ज़रूरत है या आपको बिजनेस करना है तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। आज मैं मिलवाऊंगा उस शख्स से जिन्होंने एक छोटे से लेवल पे काम करके इतना बड़ा बिजनेस आज खड़ा किया है। आज के टाइम में mitti k bartan का बहुत ज़्यादा क्रेज़ हो रहा है, तो मैं आपको बताऊंगा कि बहुत ही बढ़िया तरीके से ये फैंसी डिज़ाइन में mitti k bartan का उत्पादन किया जा रहा है। अब मैं आपसे मिलवाऊंगा जो यहाँ के शख्स हैं जिन्होंने इतने बड़े लेवल पे mitti k bartan का काम किया है। यह है श्री ओम प्रकाश जी, इनका गांव है Dhani mohabbatpur। तो दोस्तों, इन्होंने बड़े छोटे लेवल पे पहले छोटे-छोटे mitti k bartan बेचकर आज इतने बड़े फैंसी आइटम, फैंसी बर्तनों का कारोबार इन्होंने बहुत बड़े लेवल पे खड़ा किया है। ये यहाँ के थोक विक्रेता हैं जो एक गांव से बिलोंग करते हैं। एक छोटे से लेवल पे इतना बड़ा काम करके इन्होंने बहुत ही बड़ी मिसाल कायम की है। तो अब ये आपको बताएंगे कि mitti k bartan के फायदे क्या हैं और इन्होंने बिजनेस कैसे स्टार्ट किया। तो अभी मिलवाता हूं दोस्तों आपसे। नमस्कार अंकल जी।
नमस्कार।
तो अंकल, आपने ये बर्तनों का जो स्टार्टिंग में का, काम किया था, ये कितने छोटे लेवल से किया था?
ये कोई छोटा मोटा कुलिया लिया शुरू में, पाँच चार घड़ा घड़ा करके ने तो कोई प्रांत लिया है दो चार के शुरू शुरू में थोड़ी थोड़ी आइटम लिया दो चार मिला के।
अच्छा।
वो फिर मैंने कुछ फायदा लग गया तो फिर ओले ओले में मेरा धंधा बढ़ाना शुरू कर दिया।
अच्छा, तो आपने ये जो फैंसी के इतने जो मतलब ये बर्तन आपने बहुत ही बड़ी आइटम ले रखी है, ये जो मतलब घर में सभी यूज होने वाले बर्तन हैं और इनके फायदे भी बहुत हैं। तो मतलब आपने ये जो बर्तनों, बर्तनों की जो परचेजिंग है, यानी जो आपने बर्तन खरीदे हैं, ये कहाँ से खरीदे हैं?
ये कुछ तो अपने गांव में ले लिया, हनुमानगढ़ से ले लिया, नौर से ले लिया, सरसा से ले लिया, चौटाले से ले लिया।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
कुछ आइटम मैं गुजरात से ले आया हूँ, कुछ आइटम ले आया हूँ खुर्जा से, यूपी से।
अच्छा, अच्छा।
तो मैंने शोध तो बहुत करी है सामान की लेने के लिए, फिर मैं परेशान होकर ले आया।
हम्म।
मेरी दुकानदारी मैंने जचा ली।
अच्छा। चलो अच्छा, ये बताओ आप भी, आपने मतलब जो ये बर्तन है इनमें मतलब आपने अच्छी खासी कमाई हो जाती है आपकी?
हाँ, एम ठीक मजदूरी बन जाए, रोजगार ठीक चल जाता है।
अच्छा, अ, काम कैसे चल रहा है आपका?
काम कुल मिला के ठीक है।
चलो फिर आप हमें अ, बताएंगे कि मतलब mitti k bartan के फायदे क्या हैं, बर्तन दिखाएंगे आप हमें?
हाँ दिखाएंगे।
चलो दिखाओ जी।
तो दोस्तों ये इन्होंने दिखाया है हमें मिट्टी का तवा है, बहुत ही सुंदर है और इसके स्टैंड भी लगा हुआ है। आप चूल्हे पे, गैस पे इसको कहीं पे यूज़ कर सकते हैं। ये जल्दी से फटता भी नहीं है और बिल्कुल ही बहुत ही सुंदर फिनिशिंग है, पका हुआ है, किसी प्रकार की कोई मेरे को कोई प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रही। तो दोस्तों जब इनसे हमारी बात हुई तो इन्होंने बताया कि मिट्टी के तवे की खासियत यह है कि इसके ऊपर जब आप रोटी बनाते हो तो चिट्टी नहीं लगती है, तो बिल्कुल ही मतलब वाइट रोटी आती है। लेकिन इसको यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है कि इसके आप सिर्फ इसको ऊपर गेहूं की, बाजरे की या फिर जौ की रोटी ही बना सकते हैं, ना कि किसी प्रकार के परांठे वगैरह आप नहीं बना सकते, क्योंकि अगर इसके ऊपर आप परांठे या जो भी कुछ अगर चिकना डालेंगे तो इसके फटने का डर रहता है। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, आप इस्तेमाल कीजिए। बहुत ही सुंदरता के साथ आकार भी बहुत अच्छा दिया गया इसका, बहुत ही सुंदर है, तो आप इसका ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अच्छा, अब आपको दूसरी चीज़ ये दिखाता हूँ। इनके पास है एक छोटा सा, जिसको आप देसी भाषा में कुलिया बोलते हैं, तो इसका यूज़ किस लिए होता है अंक-, अंकल जी?
ये दही के वास्ते।
अच्छा, ये दही के लिए है।
हाँ, बड़ी बड़ी चीज़ है, इसमें दही बनाएगा, शरीर में रोग घटेगा, हरी बीमारी को नहीं पैदा होगी।
अच्छा,
ये गुजरात की मिट्टी है, मिट्टी है प्योर,
गुजरात में इसके ऊपर मतलब ये जो रेड रेड लाल लाल दिखाई दे रहा है, ये किसी प्रकार का पेंट है या फिर इस प्योर मिट्टी है?
पेंट नहीं है ये, इस तरह की गुजरात की मिट्टी है।
अच्छा, मतलब किसी प्रकार का कलर नहीं किया हुआ इसके ऊपर।
हाँ, किसी चीज़ की मिलावट नहीं है इसके अंदर।
अच्छा जी, तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ लगी मेरे को।
हाँ,
इसके अंदर इनके पास बहुत सी मतलब छोटे बड़े साइज़ में बहुत सी आइटम है। अब आप आगे ये देखिए, ये देखिए, ये है पानी की बोतल। वाह, बहुत ही अद्भुत चीज़ है। तो दोस्तों, तो अंकल बताएंगे इसके फ़ायदे?
फायदे ये इसके का इसमें पानी डालो, फ्रिज का पानी डालने से तो ख़राब हो जाएगी, चाय डालने से ख़राब हो जाएगी, दूध डालने से ख़राब हो जाएगी। इसमें मटका में पानी डालो, बीस मिनट बाद में, हर बीस मिनट बाद में पानी ठंडा हो जाएगा। तो ये पानी पीने से हरी बीमारी शरीर के अंदर नहीं आएगी।
तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ही बहुत ही सुंदर है, गुजरात से लाई हुई है ये।
ये गुजरात की, हाँ गुजरात का मामला है सारा।
तो गर्मियों के अंदर तो इसकी बिक्री बहुत ज़्यादा होती होगी।
हाँ, बिक्री गर्मियाँ में ठीक चला।
हम्म, बिक्री के अंदर बहुत ज़्यादा बिक्री होती है। तो दोस्तों इसका आकार भी बहुत सुंदर है, कम से कम एक लीटर की ये बोतल है। पानी बहुत ठंडा रहता है और मजबूत भी है, ऐसी बात नहीं है। तो आपसे अनुरोध है कि आप भी इस्तेमाल कीजिए, स्वदेशी बनिए।
अच्छा ये चीज़ क्या है अंकल?
ये चाय खातर और दूध की खातर टोपी है।
अच्छा। तो दोस्तों ये है टोफिया, जिसको देसी भाषा में बोलते हैं। वैसे अगर इसको बोला जाए तो ये फ्राई पिन है। इसके अंदर आप कुछ कोई भी आइटम फ्राई भी कर सकते हैं या फिर दूध गर्म कर सकते हैं, चाय भी बना सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। सेफ्टी के लिए इसके हैंडल भी दिया गया है। ये आप गैस चूल्हे की आइटम है, गैस सिलेंडर पे। तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। इसके ऊपर ढक्कन भी है।
ये गुजरात का मामला है।
अच्छा गुजरात से है ये भी।
हाँ।
मतलब इसके ये अगर गैस चूल्हे पे या चूल्हे पे इसको अगर पकाएँ तो ये फटेगा नहीं?
हाँ नहीं फटेगा।
अच्छा ढक्कन भी इसके साथ में है।
हाँ।
इसका ढक्कन भी बहुत बढ़िया है। ढक्कन भी फिक्स है। ये भी आइटम बहुत बढ़िया है। ये देखिए दोस्तों, ये है बिरयानी हांडी।
गुजरात की।
ये बर्तन सभी इनके गुजरात से लाए हुए हैं। तो ये इसका ढक्कन अंकल,
ढक्कन ये शीशे का भी है, मिट्टी का भी है।
बिल्कुल इसके ऊपर डिस्प्ले भी दी हुई है। देखो, अगर आप इसके अंदर कुछ भी खाना पकाएँगे तो आपको डिस्प्ले भी दिखाई देती रहेगी कि खाना।
कुछ भी बनाओ, चावल बनाओ, दाल बनाओ, सब्ज़ी बनाओ, कुछ भी बनाओ।
अच्छा, चावल, दाल, सब्जी, कुछ भी, दूध भी गर्म करो या कुछ भी करो।
हाँ कुछ भी बनाओ, इसमें खाने से हरी बीमारी शरीर में नहीं आएगी।
बिल्कुल, अगर आप मिट्टी के बर्तन यूज़ करते हैं तो mitti k bartan की खासी खासियत ये होती है कि मिट्टी के बर्तन में पकाए हुए खाने का बैक्टीरिया ख़त्म हो जाता है। इसलिए कहते हैं कि मिट्टी के बर्तन में खाया हुआ खाना सेहत के लिए सदा ही अच्छा रहता है। तो चलिए दोस्तों, आप आगे आपको आइटम दिखाता हूँ। ये है कढ़ाई, बिल्कुल इसके ऊपर भी डिस्प्ले दिया हुआ है। यह है कढ़ाई, इसके अंदर आप सूखी सब्जी बना सकते हैं, दूध गर्म कर सकते हैं, खीर भी बना सकते हैं। और इसके ऊपर बिल्कुल ही फिक्स ढक्कन दिया हुआ है, ये जो ग्लास यानी टफन का है और बिल्कुल बहुत ही अच्छी चीज़ है। आपको डिस्प्ले भी दिखाई देती रहेगी, ज़्यादा कीमत भी नहीं है। तो अगर तो आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। स्वदेशी बनिए, स्वदेशी चीज़ बनाइए। अगर मिट्टी के बर्तन के तो वैसे भी फ़ायदे बहुत हैं। तो दोस्तों आगे आपको मैं <clears throat> दिखाता हूँ अगली आइटम। ये क्या अंकल?
यह सब्ज़ी बनाने के लिए।
अच्छा, थोड़ा ऊपर कीजिए इसको।
हाँ।
ये सब्जी बनाने के लिए। अच्छा, वही है, ये बिरयानी हांडी है, इसके ढक्कन दो है, उसके ऊपर टफन का था, इसके ऊपर मिट्टी का ढक्कन है।
इस, इसी
मिट्टी का ढक्कन भी फिक्स है नीचे। बिल्कुल, ये देखिए बहुत ही फिक्स ढक्कन है इसका और देखने में बहुत सुंदर है। ये भी बहुत अच्छी आइटम है, यूजेबल है, वॉशेबल भी है। मतलब बर्तनों को धो के वापस यूज कर सकते हैं इनको। दोस्तों ये देखिए बहुत ही mitti ki kla के अद्भुत आइटम है ये।
बिल्कुल आपने सही सोचा, ये कुकर है। जिस तरह आप अपने घरों में जिस तरह एल्यूमिनियम का कुकर, प्रेशर कुकर यूज़ करते हैं खाना बनाने में, वैसा ही मिट्टी का बिल्कुल सेम अद्भुत कुकर mitti ki kla के माध्यम से बनाया गया है। तो अंकल जी, ये मतलब जो कुकर है ये बिल्कुल ही बिल्कुल सेफ है, यूजेबल है, कोई दिक्कत नहीं होती इसमें, फटेगा नहीं है?
हाँ। ना कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना फटेगा नहीं, बढ़िया बढ़िया सब्जी बनेगी।
बिल्कुल फटेगा भी नहीं। अच्छा, कितने लीटर का है ये?
ये साढ़े तीन लीटर का।
साढ़े तीन लीटर का। तो एक बार खोल के दिखाएँगे इसको?
हाँ ज़रूर। खोलने और चढ़ने वाला तो बेचने वाला तो मेरा काम है ये।
बिल्कुल, ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल सेम आपके जो आप घर में यूज करते हैं एल्यूमिनियम का कुकर, उसी तरह सेम ही कुकर है ये। फटता भी नहीं है, प्रेशर कुकर भी है, इसकी गैस भी निकलती रहती है साथ में। तो ये तो वास्तव में ही बहुत ही अद्भुत चीज़ है।
इसमें दो।
तो दोस्तों, आप mitti k bartan यूज अवश्य कीजिएगा। अगर आपको mitti k bartanों की ज़रूरत है या आप अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, फ़ोन नंबर दिया हुआ है, इनका एड्रेस दिया हुआ है, तो आप ज़रूर इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी और इनके पास मिट्टी की बहुत ही हज़ारों की तादाद के अंदर आइटम पड़ी हुई है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आई बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। आगे आगे मैं आपको इसके बारे में बहुत ही अद्भुत जानकारी देता रहूँगा। तो प्लीज़ स्वदेशी बनिए, स्वदेशी अपनाइए। जय हिंद, जय भारत।